नमस्कार प्यारे बच्चों, स्वागत है आप सबका उत्तर प्रदेश के एकमात्र और सबसे विश्वसनीय platform UP board Hindi medium Vidyakul पर। मैं हूं आपका हिंदी का शिक्षक ऋषि और आज हम लोग पढ़ने वाले हैं एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक जिसका नाम है Atmagya एवं सर्वज्ञ। संस्कृत दिग्दर्शिका के अंतर्गत आपके इस पाठ को पढ़ना बहुत अनिवार्य है क्योंकि इससे प्रश्न आते हैं, ठीक है। और एक बात मैं आपको और बता दूं, आपके हिंदी से आपको 14 नंबर, 100 नंबर में 14 नंबर देखने को मिलते हैं। कितने नंबर? 14 नंबर देखने को मिलते हैं। तो आपको ये बहुत मजबूती से पढ़ना है, बहुत अच्छे से तैयार करना है, जिससे आपके ये नंबर ना छूटें। सभी लोग इस बात का ध्यान रखेंगे। परीक्षा में प्रश्न कैसे आते हैं, तो आपसे पूछा जाता है ससंदर्भ व्याख्या, केवल ससंदर्भ, संदर्भ सहित व्याख्या पूछी जाती है। तो हम लोग संदर्भ और व्याख्या पर फोकस करेंगे। एक एक शब्द का अर्थ आपको बताऊंगा, सारी बातें आपके सामने क्रिस्टल क्लियर रख दूंगा। आपको बस करना क्या है, क्लास को ध्यान से देखना है बेटा, और, और अपने साथियों को बता देना है कि वे भी देख लें, इतना ही करना है। आइए शुरू करते हैं। पाठ की व्याख्या करना सीखेंगे हम लोग और पाठ का संदर्भ लिखना सीखेंगे। अब देखिए, आपके पेपर में दो पोर्शन आता है, गद्य का और पद्य का। गद्य का सात नंबर का आता है जो कि लिखा होता है दो प्लस पांच, दो नंबर संदर्भ का, पांच नंबर व्याख्या का। ऐसे पद्य का सात नंबर, दो प्लस पांच, दो नंबर संदर्भ का, पांच नंबर व्याख्या का। तो कुल मिलाकर संदर्भ भी महत्वपूर्ण और व्याख्या भी। आप जानते हैं कि संदर्भ का नंबर फ्री का नंबर होता है, केवल एक बार नजर में रख लेना है बस। खास बात और है, संस्कृत दिग्दर्शिका में कोई लेखक नहीं होता, तो आपको बस इतना लिख देना है कि प्रस्तुत पद्यांश या प्रस्तुत गद्यांश हमारी पाठ्य पुस्तक अनिवार्य संस्कृत या संस्कृत दिग्दर्शिका के Atmagya एवं सर्वज्ञ नामक पाठ से लिया गया है। अब इसको लिखने के बाद अगर श्लोक है तो आप पद्यांश लिख दोगे। आज हम लोग गद्य पढ़ेंगे क्योंकि Atmagya एवं सर्वज्ञ में सारा गद्यांश ही है संस्कृत का, तो आप गद्यांश लिखोगे। श्लोक मिल जाएगा तो पद्यांश लिख देना, बस इतना सा ही परिवर्तन है और आपके दो नंबर आपको मिल गए, आपकी झोली में चले गए। तो आइए इस पाठ को पढ़ते हैं और इस व्यवस्था को देखते हैं कैसे ये चीजें आगे बढ़ती हैं और आपको इसका लाभ मिलता है। दो लोगों की बातें हो रही हैं। <clears throat> कौन है दो लोग? एक ऋषि है, नाम है याज्ञवल्क्य। क्या नाम है? याज्ञवल्क्य। <clears throat> और उनकी दो पत्नियां हैं, एक का नाम है मैत्रेयी, एक का नाम है कात्यायनी। कात्यायनी, ठीक है, कात्यायनी भी लोग कहते हैं, कात्यायनी, ठीक है। तो याज्ञवल्क्य के दो पत्नियां मैत्रेयी और कात्यायनी। अब याज्ञवल्क्य भाई साहब देखो, हमारे यहां एक व्यवस्था है कि 25 साल तक आपको, 1 से 25 तक आपको शिक्षा ग्रहण करनी है, 25 से 50 तक आपको गृहस्थ रहना है, 50 से 75 तक आपको वानप्रस्थ रहना है, उसके बाद 100 तक आपको संन्यास मतलब जंगल चले जाना है तपस्या करने के लिए। अब भैया 50 साल पूरा हो चुका है याज्ञवल्क्य का, उन्होंने अपना 50वां जन्मदिन मना लिया है, 50 सावन देख लिए हैं, तो वो कहते हैं कि अब मैं वानप्रस्थ में जाना चाहता हूं। और वे साथ में ये कहते हैं कि भैया देखो मेरी हैं दो पत्नियां, तो मेरी संपत्ति की दो भागीदार हुई, आधा आधा बांट देता हूं, जो संपत्ति जिसके हिस्से आए दे देता हूं और चला जाता हूं, ठीक, जिससे वे सुखपूर्वक रह सकें, उनमें लड़ाई झगड़ा ना हो, विवाद ना हो, और वे ऐसे लोगों के समान जीवन जी सकें जो लोग साधन संपन्न हैं, एसी वेसी लगवा लें, गाड़ी वाड़ी खरीद लें, ठीक है, थोड़ा सा मोबाइल वोबाइल बढ़िया ले लें, आईफोन वगैरह, इन सबको खरीद लें। इसके लिए संपत्ति का बंटवारा जरूरी है। <clears throat> अब देखते हैं, याज्ञवल्क्यो मैत्रीम उवाच, याज्ञवल्क्य ने मैत्रेयी से उवाच कहा, क्या कहा? मैत्रेयी, हे मैत्रेयी, उद्यास्यान अहम स्मात् स्थानादस्यामि। उद्यास्यान अहम, उद्यास्यान का अर्थ क्या होता है? उद्यास्यान ऊपर जाने वाला हूं, ऊपर। अब यहां पर भगवान के पास जाने से अर्थ नहीं है, आप कक्षा 11 में हैं, आप 12 में जाएं तो ऊपर जाने वाले हैं, आप 12 में हैं, आप ग्रेजुएशन में जाएं तो ऊपर जाने वाले हैं, ठीक है। <clears throat> You are going to increase your level only. ऐसा नहीं कि ऊपर जाने वाले हैं तो भगवान के पास चले गए, इंद्र के साथ बैठ के भोजन कर रहे हैं, नहीं नहीं, ठीक है। उद्यास्यान अहम, मैं, अस्मात् अपने या हमारे, अस्मात् स्थानाद, स्थानाद अस्मि, स्थानात् अस्मि, स्थानादस्मि, ठीक है। मैं जहां पर हूं इस समय, <clears throat> मैं जिस भी स्थान पर इस समय हूं वहां से ऊपर जाना चाहता हूं, यानी मैं गृहस्थ में हूं और मैं कहां जाना चाहता हूं? मैं जाना चाहता हूं वानप्रस्थ में। मैं गृहस्थ में हूं और मैं वानप्रस्थ में जाना चाहता हूं। ततस्ते अनया, कात्यायन्या विच्छेदम करवाण इति ततः स्तेनया, इसलिए मैं चाहता हूं कात्यायन्या कात्यायनी के साथ विच्छेदम कर्माणि इति, विच्छेद करवा दूं, तुम्हारा बंटवारा करवा दूं, दोनों को अलग अलग करवा दूं कि भैया मैं गृहस्थ से वानप्रस्थ में चला जाऊंगा और अब गृहस्थी में मेरा कोई योगदान रहेगा नहीं, तो तुम लोगों का बंटवारा करवा दूं जिससे आगे जो तुम्हारा जीवन है वो तुम सफलतापूर्वक जी पाओ। ठीक है, अब आप कहेंगे कि सर क्या तो स्त्रियां वानप्रस्थ में नहीं जाती थीं? बिल्कुल, कई व्यवस्थाएं ऐसी हैं जहां पर स्त्रियां वानप्रस्थ में जाती थीं, लेकिन स्त्रियों को प्रकृति स्वरूपा माना गया है, मां माना गया है, पृथ्वी माना गया है। यदि माएं वानप्रस्थ में चली जाएंगी तो प्रकृति का ख्याल, परिवार का ख्याल कौन रखेगा? पुरुष तो पहले से लापरवाह आदमी होता है, ठीक है, तो वो चला जाए। स्त्रियों को वो एक शेर है ना कि एक तुम्हारा होना क्या से क्या कर देता है, बेजुबान दर, घर दीवारों को, बेजुबान छत दीवारों को घर कर देता है। तो अगर छत दीवारों को घर बनाना है तो एक तुम्हारा होना जरूरी है। अगर एक आध वर्ड इधर उधर हो गया हो तो मैनेज कर लेना, ठीक है। मतलब शायरियां मुझे इतना अच्छा याद नहीं रहती, that's why I am saying. ठीक, तो आप लोगों को यह ध्यान रखना है कि स्त्रियां परिवार बनाती हैं, तो जो परिवार बनाता है वो थोड़ा कॉन्शियस रहता है जीवन भर परिवार के लिए। हमारे याज्ञवल्क्य भाई साहब निकल लिए, उनका क्या है, आज यहां कल वहां, ठीक है। मैत्रेयी वाच, मैत्रेयी बोली, यदीयं सर्वा पृथ्वी वित्तेन पूर्णा स्यात्, यदीयं यदि सर्वा पृथ्वी, सर्वा संपूर्ण पृथ्वी, वित्तेन धन से पूर्णा स्यात् पूर्ण हो जाए, भर जाए, तत्किम तो क्या तेन अहम अमृता स्यामिति, तो क्या उससे मैं, तेन अहम अमृता, तेन अहम अमृता है, तेन अहम अमृता, ठीक है, श्याम, ठीक है, इति, श्याम इति। देखो शब्द क्या, संधि, देखो मैं संस्कृत पढ़ाते हुए हमेशा ये कहता हूं कि यदि तुम्हें संस्कृत को बिल्कुल अपने जीवन में उतार लेना है तो तुम्हें संधि विच्छेद बहुत अच्छे से आने चाहिए, क्योंकि शब्दों के जोड़ से जो ये छोटा बनाते हैं ना, वाह मजा आ जाता है। ठीक, तो क्या है, तेन हम अमृता स्यामिति, तो क्या मैं उससे अमर हो जाऊंगी? यदि पूरी पृथ्वी धन से भर जाए तो क्या उससे मुझे अमरता मिल जाएगी? क्या संभव है? याज्ञवल्क्य उवाच, याज्ञवल्क्य ने कहा नेति, नहीं, नॉट पॉसिबल, हो ही नहीं सकता। अमर कैसे, मजाक कर रही हो क्या? Are you kidding me?
ऐसा याज्ञवल्क्य ने कहा। खैर उनको अंग्रेजी नहीं आती थी तो उन्होंने नेति कह दिया, लेकिन नेति को अंग्रेजी में यही कहेंगे, आर यू किडिंग मी। ठीक, अब देखो ऊपर संस्कृत लिखी है, नीचे मैंने उसका अर्थ लिख दिया है। क्यों? क्योंकि तुम प्यारे बुद्धुओं को एक एक लाइन समझ में आ जाए। याज्ञवल्क्य मैत्री मुवाच, याज्ञवल्क्य ने मैत्रेयी से कहा, ऐसे एक एक लाइन, यहां पर यह लाइन स्थानादस्यामि यहाँ खत्म हो जाती है, तस्ते ततस्ते अनया से इति तक यहाँ खत्म हो जाती है। ठीक है, ऐसे ही एक एक लाइन का अर्थ मैंने लिख दिया है जिससे आप बहुत आसानी से इसको समझ पाए। आप सबको क्या करना है, इसका स्क्रीनशॉट ले लो। देखो पीडीएफ के चक्कर में मत रहो, वैसे ज्वाइन कर लो Telegram channel UP board Hindi medium Vidyakul का, बहुत सारी क्लासेस की नोटिफिकेशन मिलती रहती है टाइम पे। अब तुम इसको अगर <laughs> 2024 में देख रहे हो तो, अगर तुम इसे 2030 में देख रहे हो तो अब इसके लिए तुम्हें टेलीग्राम पे तो पीडीएफ मिलने से रही, तो स्क्रीनशॉट ले लेना ज्यादा उचित है। ठीक, यथैवोपकरणवताम जीवनम तथैव ते जीवनम स्यात्। यथैवोपकरणवताम जीवनम, यथ उपकरणवताम जीवनम, यथैव उपकरणवताम, यथ उपकरणवताम जीवनम। क्यों? क्योंकि लोग जी रहे हैं। यथ उपकरणवताम जीवनम, जैसा उपकरण संपन्न, उपकरण शब्द से अर्थ साधन का है, जिस तरह साधन संपन्न लोगों का जीवन होता है, तथैव ते जीवनम स्यात्, वैसा जीवन तुम्हारा भी हो जाए, इसलिए मैं बंटवारा करवाना चाहता हूं। मेरे पास सौ रुपए हैं, मैं चाहता हूं पचास पचास दोनों लोगों को दे दूं, जाओ जलेबी खा लो। क्यों? क्योंकि सब खा रहे हैं, तुम भी खा लो, देखोगी तो सोचोगी कि मैं भी जलेबी खा लेती। तो मैं बंटवारा करवाना चाहता हूं जिससे उपकरणवताम जीवनम, साधन संपन्न जीवन तुम्हारा जैसा लोगों का होता है, तथैव ते जीवनम स्यात्, वैसा तुम्हारा भी जीवन हो जाए। ठीक है, अमृत तत्वस्य तु ना नाशास्ति वित्तेन इति। अमृत तत्वस्य, अमृत तत्व की कोई का कोई संबंध वित्त से नहीं है। नाशास्ति वित्तेन इति, अमृता का, अमृत का, अमरता, अमरता तत्व का कोई संबंध संपत्ति से नहीं है। तुम बिल गेट्स हो, जेफ बेजोस हो, एलॉन मस्क हो, मरना पड़ेगा, यही सत्य है। लेकिन वो पंचायत वाले चचा की भाषा में कहें तो कोई समय से पहले नहीं जाएगा, ठीक, मरना तो पड़ेगा। क्यों? पृथ्वी को मृत्यु लोक कहा जाता है। आपको एक उम्र बिताकर जब आपके हड्डियों की उम्र, आपके श्वास की उम्र पूरी हो जाएगी तो आपको जाना पड़ेगा। ये तो नियम है दुनिया का। तो उस नियम को हम पैसे से हाँ, अच्छा एक और व्यवस्था चल रही है आजकल, पहले हुआ था, मतलब अब तो शायद बंद हो गया, उस पर रोक वोक लग गई थी तमाम संस्थाओं के द्वारा। लोग क्लोन बनवा रहे थे अपना। क्लोन क्या होता है कि अपने जैसा अपना टीसू देकर अपने जैसा एक व्यक्ति बनवा लेंगे। मान लो जब बुढ़ा रहे हैं, उनका हृदय कमजोर हो रहा है, उनका कोई ऑर्गन कमजोर हो रहा है, तो क्लोन से लेकर के लगा लेंगे बड़े लोग, मतलब बिल गेट्स टाइप के लोग। अब इससे क्या होगा, इससे वो ज्यादा दिन जिंदा रह पाएंगे। खैर इसको सरकारों ने बैन करवा दिया कि ये तो प्रकृति के खिलाफ है और इससे काफी परेशानियां पैदा होंगी। लेकिन आपको पता है ये देश भ्रष्टाचार, ये दुनिया भ्रष्टाचार के मजबूत पैरों पर चल रही है, ठीक, तो कुछ बंद तो हो नहीं सकता यहाँ पे। हाँ, बस न्यूज में नहीं आ रहा है, इतना ही है, ठीक। तो लोग अमर होने का प्रयास कर रहे हैं लेकिन पॉसिबल नहीं हो पा रहा है। तो अमृत तत्व से तू नाशास्त्र वित्तेनेति, अमरता का संपत्ति से कोई सरोकार नहीं है, कोई साथ नहीं है, ठीक है। सा मैत्रेयी उवाच, तब मैत्रेयी बोली, एनाहम नामता श्याम किमहम तेन कुर्यान, एनाहम नामृता श्याम न अमृता, एन अहम, अब यही चीज है, एन अहम, इसीलिए मैं कहता हूं संधि पढ़ो, ना न अमृता किम अहम, किम अहम, ठीक है। अहम माने होता है मैं, अहम आओम वयम माम आओ अस्मान, मैं आओ हम अस्मा भी, तो आपने पढ़ा ही होगा। एन अहम ना न अमृतास्याम, यदि इससे मैं अमर नहीं होऊंगी, किम अहम तेन कुर्याम, किम क्या, अहम मैं इनका करूंगी, क्या करूंगी मैं, मैं इस संपत्ति का क्या करूंगी यदि इससे मुझे अमरता नहीं मिल रही है। एन अहम अमृता श्याम किम हम तेन कुर्याम, तो मैं क्या करूंगी, क्या जरूरत है मेरी जिंदगी में पैसे की जब अमर ही नहीं हो सकती। अच्छा, ये कॉन्सेप्ट अच्छा है, आप अपनी सोच से तमाम संभावनाओं को समाप्त कर देते हो। आपकी संतुष्टि का जो पहला पूर्व पीठिका है वो आपका विचार है। आपने विचार किया कि पैसे क्यों, तो ये हुआ कि भैया फलानी गाड़ी खरीदनी है, तो आपने सोचा क्या फलानी गाड़ी खरीद लेने से मैं अमर हो जाऊंगा, तो मन में विचार आया कि नहीं होगे, तो भैया धमाकी गाड़ी खरीद लेते हैं। सीधी सी बात है, आपके पास करोड़ों रुपए हैं तो आप कुछ भी खरीदिए, फर्क नहीं पड़ता। लेकिन करोड़ों रुपए होने से सब कुछ खरीद लिया जाए या अपनी आवश्यकता से सब कुछ खरीदा जाए, ये जरूरी है। अब आपके पास मान लो हजार रुपए हैं, आप एक दुकान पर गए, पचास रुपए का एक बर्गर है, तो अगर जोड़ के देखा जाए तो कम से कम आपको बीस बर्गर मिल जाएगा। बीस बर्गर हजार रुपए में मिल जाना चाहिए, ठीक, ज्यादा मिलेगा, देख लो, बीस ही मिलेगा। अब आपका भूख, पेट की भूख आपके एक बर्गर की है, आप बीस क्यों खाओगे भाई? ये तो नौटंकी हो गई आपकी फिर तो, कि मैं अब पैसा मैं खाऊंगा, मैं इतना भूखा हूं, मैं क्या करूं, ये तो नहीं चलता है मार्केट में। आप अपनी आवश्यकता के अनुसार जब जीवन को पुश करते हो तो आप सम्यक जीवन जी पाते हो। बुद्ध का मध्यम मार्ग, सम्यक जीवन, जो आवश्यक हो वही किया जाए, सम्यक आचरण, जैसा आवश्यक हो वैसा आचरण किया जाए। ठीक, यदेव भगवन, यदि हे भगवान, यत एव, यत एव, यदेव क्या है, यत एव, यत एव, यदि हे भगवान केवलम अमृत तत्व से साधनम जानाति, यदि आपको अमृत, अमरता के साधन पता है, केवल अमृत तत्व के साधन पता है, तदेव में ब्रूहि, इस तो आप मुझे बताइए, ब्रूहि बोलिए, बताइए, तो मुझे बता दीजिए भाई अमरता का क्या साधन है, मैं वही बता दीजिए। I don't need money, I am not gold digger, I don't need money, मुझे होना है अमर, बताओ कि कैसे हो जाऊं। इसका राइम नहीं बना दोस्तों, बना लीजिएगा, ठीक है, इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। तो पुरानी जो स्त्रियां थीं उनको संपत्ति की आवश्यकता नहीं थी, वे परिवार के लिए जीती थी, वे बहुत कम में भी जीवन जी लेती थी, बहुत ज्यादा में भी जी लेती थी, क्योंकि उनका जीवन कांस्टेंट था। उनके, उन्हें एक वस्त्र पहनना था, एक खुराक भोजन करना था, बस उन्हें पता था कि भोजन क्या करना है। उन्हें पिज्जा पार्टी नहीं करनी थी, ठीक है, उन्हें बारबेक्यूज ऑर्गेनाइज नहीं करने थे, दाल चावल खिचड़ी में चल रहा था मामला। तो वो लोग संपत्ति को किस नजरिए से देखें? आपके पास पैसा है तो आपके पास मार्केट भी तो होनी चाहिए। याज्ञवल्क्य भाई साहब जंगल में अपनी पत्नियों के साथ रहते हैं, मैं कहता हूं उनके पास एक करोड़ रुपया हो तो क्या खरीदेंगे? पेड़ से फल खरीद लेंगे क्या? वो तो वैसे भी दे देता है। नदी से पानी खरीद लेंगे, पर्यावरण से हवा खरीद लेंगे। अरे रखे रहो पैसा अपना, हम फ्री में दे रहे हैं, अमीर हैं, ठीक है। तो ये सारे संसाधन वैसे ही आपके लिए प्रचुरता में है, ठीक। तो आप क्या करेंगे? कोई आवश्यकता नहीं है संपत्ति की, और जीवन जीने के लिए उपयोगी संसाधन फ्री में, मुफ्त में उपलब्ध है। उनको आप इस्तेमाल करने के बाद अधिक इस्तेमाल नहीं कर सकते। आपको पेड़ से चार तो फल मिल गए पेट भरने के लिए, अब आप आठ फल तो नहीं तोड़ सकते, ठीक, क्योंकि चार ही फल की भूख है। तो आप ही का पेड़ है तो आपने सोचा कल तोड़ लेंगे। ये बहुत जरूरी है समझना। जब हम स्वावलंबी थे, हमारे गांव की जो इकोनॉमी है जब वो स्वावलंबी थी, जब वो बार्टर सिस्टम पे काम करती थी, हम संतुष्ट लोग हुआ करते थे।
हमारे गांव में मैंने देखा है बर्फ बर्फ बिकने आता था, बर्फ जिसे आप आजकल आइसक्रीम कहते हो, हमारे जमाने में उसे बर्फ कहा जाता था, बर्फ, बर्फ भी नहीं, बर्फ, ठीक है। अब आप उसे आइसक्रीम कहते हो, वो क्या ऑरेंज वाली और पता नहीं क्या क्या, I am not very familiar with these words, ठीक है, लेकिन कुछ है उसको कुछ तमाम नाम से, चोको बार और ये बार और वो बार। तब केवल बर्फ होता था और गांव के लोग गेहूं, धान या कुछ भी दे करके, आलू, प्याज जो भी उनके पास हो उसको देकर ले लेते थे। इसे कहते हैं इकोनॉमी का बार्टर सिस्टम। बार्टर सिस्टम क्या? वस्तु विनिमय प्रणाली। बहुत जरूरी है इस बात को समझना, वस्तु विनिमय प्रणाली। जब आप वस्तु विनिमय प्रणाली के अंतर्गत हो तो आप कभी भी एक्सेस नहीं कर सकते किसी चीज का। क्यों? आपको अपने लिए भी वस्तु रखनी है और उसी में से थोड़ा बचा करके विनिमय कर लेना है। ये बहुत जरूरी है समझना। और ऐसी सिचुएशन में इकोनॉमीज सस्टेनेबल होती हैं, स्वावलंबी भी होती हैं। स्वावलंबी क्यों? क्योंकि वे एक दूसरे पर आधारित हैं। मैं धान उपजा रहा हूं, तुम गेहूं उपजा रहे हो, वो प्याज उपजा रहा है, तो इसका मतलब ये नहीं है कि हम एक दूसरे से अलग हैं, क्योंकि मेरे गेहूं पर वो निर्भर है और मैं उसके प्याज पर निर्भर हूं। तो हमें सम... और इस बा, एक बात और समझिए आप इस चीज से, कितना सुंदर है कि हमारी कृषि में हमारी उपज के दौरान भी हमारी निर्भरता हमारे संबंध को प्रगाढ़ कर दे रही है। मुझे प्याज वाले से प्याज लेना है, उसे गाली नहीं दूंगा, बल्कि उसके खेत में चला जाऊंगा फालतू उगी घासों को उखड़वाने, क्योंकि उस प्याज से मुझे भी लाभ है, वो मेरे यहां चला आएगा, हम दोनों मिलकर धान वाले के पास चले जाएंगे। इस तरह से गांव की जो संस्कृतियां हैं वे डेवलप हुई थी। जब आप उस कनेक्शन से अलग होते हो, जब आप फ्लोर वाले घर बनवाने लगते हो चुनौती जैसे, तो आप नीचे वाले संबंध खत्म कर देते हो। फिर आप एक किराना स्टोर वाला केवल आपका दोस्त रह जाता है, क्योंकि आपको सब कुछ वहां से मिल रहा है। पहले ऐसा नहीं था। पहले गांव में ऐसा था कि मान लो आपके यहां गाय दूध दे रही है, तो एक महीने या दो महीने या चार महीने जब तक आपकी गाय ने दूध दिया, मैंने आपसे दूध लिया, और फिर जब मेरी गाय ने बच्चा दिया और उसका उसका दूध निकलने लगा तो मैं आपको दूध। ये वस्तु विनिमय प्रणाली थी, ये स्वावलंबन था गांव का, समाप्त हो गया। याज्ञवल्क्य उसी स्वावलंबन की बात कर रहे हैं, और उस स्वावलंबन में मैत्रेयी कहती हैं कि स्वावलंबन हेतु तो सब कुछ मेरे पास है, जीवन जीने हेतु सब कुछ मेरे पास है, अमर होने के तरीके बता दो। और तुरंत यहीं पर याज्ञवल्क्य रोकते हैं कि अमर होने का तरीका पैसे से कोई संबंध नहीं उसका। क्यों?
तुम्हारे जीवन के जो संसाधन है वह तो वस्तु विनिमय से चल रहे हैं। तुम जंगल से लकड़ी बीन करके लाती हो, पेड़ तुमसे पैसा नहीं मांगता। तुम अन्न उपजा लेती हो, जमीन तुमसे कोई किस्त नहीं लेती है। क्रेडिट कार्ड थोड़ी ना बनवा लिया है मिट्टी का तुमने, ठीक। तो पैसा तो मेरे पास कोई उपयोगिता है नहीं उसकी, कोई गाड़ी तो खरीदनी नहीं है मुझे, बाकी चीजें हैं तो अब वो बताइए जो नहीं हो सकता। याज्ञवल्क्य उवाच, याज्ञवल्क्य ने कहा, प्रिया न सती त्वाम प्रियम भाससे, हे प्रिय, एक तो तुम मेरी सबसे प्रिय पत्नी हो, प्रिया हो मेरी, और प्रिय भाससे और प्रिय बोल भी रही हो। ए ही यहां आओ, उपविश बैठो, व्याख्यास्यामि ते अमृत तत्व साधनम, व्याख्या करता हूं तुमसे अमृत तत्व साधन की। किसकी व्याख्या? अमृत तत्व साधन की व्याख्या करता हूं, यानी अमृत तत्व के साधन की। अमृत तत्व का साधन अर्थात अमृत तत्व को साधना, किस प्रकार हम अमरता प्राप्त करना चाहते हैं। अब देखो, दर्शन का विषय है, कभी-कभी कोई लाइन ऐसी होगी कि आप समझोगे अरे यार क्या बात चल रही है, समझने की कोशिश करोगे। दृष्टि बड़ी रखो। आप लोग हरिद्वार की फोटोज देखते हो, कुल्लू मनाली की फोटोज देखते हो, मेघालय और इधर उटक मंडल ऊटी की फोटोज देखते हो, तो फोटोज में ऊटी वगैरह अलग लगता है, ड्रोन से देखो तो अलग सुंदरता लगती है। तो आपको ड्रोन की दृष्टि से देखना है। ड्रोन की दृष्टि से देखने पर एक सम्यकता, एक पूर्णता आती है दृष्टि में, और वो बहुत सुंदर बना देती है दृश्य को। याज्ञवल्क्य उवाच, याज्ञवल्क्य ने कहा, नवा अरे मैत्रेयी पत्युः कामाय पति प्रियो भवति। हे मैत्रेयी, केवल पति की कामना से पति प्रिय नहीं होता। अब आप इस लाइन में कंफ्यूज जाओगे कि ये क्या बात हो रही है, पति की कामना से पति प्रिय नहीं होता। अगली लाइन पढ़ते हैं तब आपको समझाता हूं। आत्मनस्तु वै कामाय पति प्रियो भवति, अपनी कामना से, अपनी इच्छा से पति प्रिय होता है। समझ लो, कोई स्त्री है गांव की, तो वो इसलिए पति नहीं चाहती कि गांव में सबके पास पति है, इसलिए उसकी इच्छा पति की नहीं है। आत्मनस्तु वै कामाय, अपनी इच्छाओं की पूर्ति के लिए पति, पति प्रियो भवति, अपनी इच्छाओं की पूर्ति के लिए कि वो मेरे लिए भोजन की व्यवस्था करेगा, मेरी सुरक्षा करेगा, मेरे लिए संसाधन जुटाएगा, इसके लिए एक स्त्री को पति चाहिए, न कि इसके लिए कि सबके पास पति है। यदि उसका पति बेवड़ा है तो उसे नहीं चाहिए भाई। क्यों चाहिए फिर? पति इसलिए चाहिए क्योंकि वो समाज से उसकी रक्षा कर सके, उसका भरण पोषण कर सके, इसलिए पति चाहिए। तो पत्यु कामाय, पत्यु कामाय, नवा अरे मैत्री पत्यु कामाय पति प्रियो भवति। केवल पति की कामना से पति प्रिय नहीं होता, पति की इच्छा मुझे भी है इसलिए पति प्रिय है, बल्कि आत्मनस्तु कामाय, अपनी इच्छाओं की पूर्ति के लिए पति प्रिय होता है। नवा अरे जाया कामाय जाया प्रियो भवति, आत्मनस्तु वै कामाय जाया प्रियो भवति। फिर इस बात को और एक्सटेंड करते हैं कि एक पुरुष को पत्नी सिर्फ इसलिए नहीं चाहिए कि सबके पास पत्नी है।
आत्मनस्तु वै काम है, उसके इच्छाओं की पूर्ति के लिए, उसके बच्चों का पालन पोषण करने के लिए, उसके लिए भोजन। अब देखिए, मैं जब आपसे कह रहा हूं कि भोजन बनाने के लिए, पालन पोषण करने के लिए, तो मैं 2024 के स्त्रियों की बात नहीं कर रहा, इस एरा की बात कर रहा हूं जब यहां बात हो रही है। आज तो बहुत ज्यादा बदलाव हो गया है, नारीवाद अपने सबसे गोल्डन पीरियड में मुझे लगता है, अभी तो गोल्डन पीरियड नहीं कह सकते, but they are trying to be, तो वो अलग एक सिनेरियो हो जाता है, हम उसकी बात नहीं कर रहे। लेकिन तब स्त्रियों को, पतियों को पत्नियां इसलिए चाहिए होती हैं कि वो उनका, आ, उनके वंश वृद्धि में उनका सहयोग करें, उनके लिए भोजन बनाएं, उनकी सुविधा, मतलब घर की जिम्मेदारी पत्नियां उठाएं, बाहर की जिम्मेदारी पति उठाएं, और कॉम्बिनेशन से दोनों लोग काम करें। तुम किसी को क्यों चाहते हो अपने जीवन में? इंटरेस्ट, गेम ऑफ इंटरेस्ट जिसे कहते हैं, ठीक है। ये दुनिया गेम ऑफ थ्रोन्स पे नहीं चलती बेटा, ये गेम ऑफ इंटरेस्ट पे चलती है, ठीक है। गेम ऑफ इंटरेस्ट, आपका, आप किसी के इंटरेस्ट को कितना पूरा कर पा रहे हो, आप उसके लिए उतने सम्मानित हो। आप किसी गांव में जाओ, पूरे गांव वालों को दस दस हजार रुपए बांट दो, अगले दिन फिर जाओ, फिर दस दस हजार बांट दो, और ये छह महीने तक करो तुम, छह महीने तक करो, दस दस हजार रुपए बांटो, दस हजार रुपए ज्यादा हो गए, हजार हजार रुपए बांटो, दस परिवार हैं, हजार हजार तुम रोज बांट रहे हो, छह महीने तक तुमने बांटा, छह महीने बाद वो तुमको भगवान बना देंगे, तुम्हारी मूर्ति बना लेंगे, माला पहनाएंगे, तुम्हारे बारे में कोई बोल देगा गोली चला देंगे। क्यों ऐसा करेंगे? क्योंकि तुमने उनके इंटरेस्ट को पूजित करने के लिए कुछ किया है, ठीक। तो याज्ञवल्क्य बोले, अरे मैत्रेयी, पति पति की कामना के लिए प्रिय नहीं होता, पति तो अपनी कामना के लिए प्रिय होता है, न ही पत्नी पति पति की कामना के लिए प्रिय होती है, अपनी कामना के लिए पत्नी प्रिय होती है। सीधी सी बात है, इंटरेस्ट की बात है। नवा अरे पुत्र से वित्त से चकामाय, पुत्र का या वित्त का, पुत्र का और धन का, चकामाय पुत्रो वित्तम प्रियम भवति, आत्मनस्तु वै कामाय पुत्रो वित्तम वा प्रियम भवति। याज्ञवल्क्य आगे कहते हैं कि बेटा किसी को क्यों चाहिए? केवल इसलिए कि सबके पास बेटा है। पैसा किसी को क्यों चाहिए? क्योंकि सबके पास पैसा है। नहीं, बेटा इसलिए चाहिए कि बुढ़ापे में वो मेरी सहायता कर सके, मेरी वंश वृद्धि कर सके, मेरा नाम ऊपर ले जा सके, इस परिवार को आगे बढ़ा सके, इसलिए बेटा चाहिए। और पैसा भी इसलिए नहीं चाहिए कि सबके पास रखा है अलमारी, मेरी भी अलमारी में रहेगा।
खर्च करने के लिए चाहिए, सुख सुविधाओं के भोग के लिए पैसा चाहिए, अर्थात ये हमारी आवश्यकताओं के लिए हमें पुत्र और वित्त चाहिए, इसलिए नहीं कि सबके पास है। अरे भाई सबके पास है, मेरे पास भी हो जाए, सिर्फ इसलिए आप कुछ नहीं चाहते। उनके पास फोन है, मेरे पास भी फोन हो जाए, फिर फोन आप रखे रहोगे? नहीं, बात करोगे सबसे। तो उनके पास फोन है इसलिए आपको फोन नहीं चाहिए, आपको बात करनी है सबसे इसलिए फोन चाहिए। चैटिंग करनी है, पूछना है मेरे बाबू ने थाना थाया कि नहीं थाया, इसके लिए फोन चाहिए दोस्तों। गंभीर बात बता रहा हूं, समझ लो। नवा अरे सर्वस्य कामाय सर्वम प्रियम भवति। आगे आगे बल कहते हैं समझो इस बात को, इसी को थोड़ा व्यापक रूप से समझो, एक एक करके समझा रहा हूं, ऐसे ही संपूर्णता में समझ लो कि इस दुनिया में तुम्हें सब कुछ इसलिए नहीं चाहिए कि सबके पास है। आत्मनस्तुवे कामाय, अपनी कामना के पूर्ति के लिए, अपनी इच्छा की पूर्ति के लिए सब कुछ चाहिए। गाड़ी, बंगला, मित्र, यार, दोस्त अपने लिए चाहिए, तुम्हें उनके साथ पार्टी करनी है, क्यों? तुम्हें भी मजा आ रहा है। सर्वम प्रियम भवति, इसीलिए सब कुछ प्रिय होता है। तस्माद आत्मा व अरे मैत्रेयी, इसलिए मैत्रेयी जो आत्मा है, जो हमारी, जो हमारा अंतःकरण की हमारे ज्योति है, जो हमारा मस्तिष्क का के समझदारी का हिस्सा है, उसको किस लिए रखना चाहिए? द्रष्टव्य, उस पर ध्यान देना चाहिए, ठीक है। दर्शन करना चाहिए उसका, द्रष्टव्य देखना चाहिए, दर्शनार्थम दर्शन करना चाहिए, श्रोतव्य सुनना चाहिए, मंतव्य मनन करना चाहिए, निधिध्यासितव्यश्च, ठीक है। और क्या करना चाहिए? और ध्यान करना चाहिए। आत्मनः खलु दर्शनेन इदम सर्वम विदितम भवति, आत्मनः अपने दर्शन से ही इदम यह सर्वम सब विदितम भवति, सब कुछ जान, विदितम मतलब पता चलता है, सब कुछ हम समझ पाते हैं। सीधी सी बात है, इसको आप ऐसे समझो, आपको भूख लगी, आपके पेट में चूहे कूदने लगे, ठीक, आपको उस कंडीशन का पता है, तो कोई आया तो उसने कहा कि मुझे भूख लगी है, तो आप उसका दर्द समझ पाओगे ना। आपका एक्सीडेंट हुआ, पैर टूट गया, आप लंगड़ा लंगड़ा के चलने लगे, कोई किसी का पैर टूटा एक्सीडेंट में, तो आप उसका दुख समझ पाओगे ना, पाओगे कि नहीं? कोई ट्वेल्थ में फेल हो गया, रोने लगा, आप भी एक बार फेल हो चुके हैं, तो आप उसका दुख समझ पाओगे ना। इसलिए जब आप स्वयं को समझोगे, आत्मज्ञ, when you are आत्मज्ञ, तो क्या होगा? आप अपने आप सर्वज्ञ बन जाओगे। क्यों? क्योंकि दुनिया में मनुष्य के इंटरेस्ट एक जैसे हैं, हम सब के इंटरेस्ट एक जैसे हैं, हम सबकी कामनाएं एक जैसी हैं, और हम उसको फुलफिल करके पूर्णता में एक आरेख बना देते हैं, ठीक। तो ये आपका पाठ है आत्मज्ञ और सर्वज्ञ, अपने सभी साथियों के साथ शेयर कीजिएगा। कोई भी प्रश्न हो तो आप कमेंट सेक्शन में पूछिएगा, और सेशन को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। जो नए बच्चे हों चैनल को लाइक, चैनल को लाइक कर लीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, बहुत बहुत धन्यवाद।